घंटों ठेले पे नंबर लगाने से अच्छा है कि घर में ही ये चाट बना के आप तैयार कर सकते हैं, वो भी सिर्फ 10 मिनट में। जी हाँ दोस्तों, आज मैं आपको दो चाटों का कॉम्बिनेशन एक ही चाट में बताने वाली हूँ। एक होंगे आपके सफ़ेद मटर के चाट और एक होंगे टमाटर के चाट, जो बनारस में बहुत ही ज़्यादा फेमस होती है। इसे तो बनाया है मैंने बिल्कुल ही सिंपल तरीके से, लेकिन एक खास चीज़ डालने से इसका स्वाद बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो चलिए वो तरीका मैं आप बताने वाली हूँ जिससे ये चाट की रेसिपी आपको बहुत ही टेस्टी लगेगी। तो सबसे पहले आपको भीगे हुए मटर लेने हैं और फिर मैंने लिए हैं टमाटर। ये देखिए, आधा टमाटर रहेंगे तो आधा मटर रहेंगे और मैंने यूज किया है प्रेशर कुकर का। उसमें मैंने डाल दिए हैं दो आलू, ये देखिए अच्छी तरह से छील के, और मैंने लिए हैं टमाटर। टमाटर कितना लिया है अब मैं चलिए वो बताने वाली हूँ। तो दो टमाटर फिलहाल मैंने अभी डाले हैं और दो टमाटर जब मैं इसे फ्राई करूँगी तब डालने वाली हूँ। आप चाहे तो चारों टमाटर का यूज कर सकते हैं। अगर चारों टमाटर का यूज साथ में करेंगे तो बहुत ही कम समय लगेगा। तो अगर आपको स्पीड में बनाने हैं तो चार से पाँच टमाटर एक ही साथ डाल दे और फिर आपको डालना है पानी और स्वाद अनुसार नमक डाला है, थोड़ा सा खाने का कलर डाला है और खाने का सोडा। और क्या करना है आपको तीन से चार मिनट इसे अच्छी तरह से कुक कर लेना है। इधर तीन से चार मिनट हो चुके हैं, आपको उसके बाद क्या करना है, खोल के देखना है। सीटी आने से पहले ही आपको बंद कर देनी है, एक बात का आपको ध्यान रखें। अगर सीटी आ जाएगी तो क्या हो जाएंगे, जो मटर है ओवर कुक हो जाएंगे, लेकिन ये परफेक्टली हमारे कुक हो चुके हैं। फिर आपको कढ़ाई लेने हैं और कढ़ाई में आपको डाल देने हैं थोड़ा सा तेल और फिर मैंने डाला है तेज़पत्ता, जीरा और थोड़ा सा मैंने डाला है हींग और प्याज। ये देखिए कटे हुए प्याज है, बहुत ही अच्छी तरह से आपको बारीक काट लेना है और बहुत ही शॉर्टकट तरीका है ये चाट बनाने का और बहुत ही कम तेल मसाले में ये बन के तैयार हो जाती है। तो ये देखिए मैंने डाला है थोड़ा सा मिर्ची पाउडर, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, ऑप्शनल है, आप चाहे तो डाल सकते हैं क्योंकि पहले ही मैंने इसमें कलर डाल दिया है। जीरा पाउडर डाला है बहुत ही कम और ये देखिए ये मैंने डाला है धनिया पाउडर। 200 ग्राम मटर और 200 ग्राम टमाटर में मैंने इस मसाले को क्वांटिटी रखी है। अगर आप ज़्यादा बना रहे हैं तो ज़्यादा डाल सकते हैं। और टेस्ट बढ़ाने के लिए आपको डालना है स्पेशल मसाला, जैसे गरम मसाला। गरम मसाला, चिकन मसाला जो भी है ना उसे आप डालें, बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है। उसके बाद जो उबले हुए टमाटर थे मैंने उसे डाल दिया है। ये देखिए उबले हुए टमाटर डालेंगे तो बहुत ही जल्दी मिक्स हो जाएंगे और मैंने थोड़े से कच्चे डाल दिए हैं। अगर आप चाहें तो साथ में ही उबाल के डालेंगे तो और भी शॉर्टकट ये पड़ेगी रेसिपी, लेकिन मैं आपको दिखाने के लिए डाल रही हूँ। उसके बाद मैंने डाल दिया है उबले हुए आलूओं को। ये देखिए उबले हुए आलू डालना है। उसके बाद आपको फिर से वही चीज़ करना है, मैश करना है अच्छी तरह से, क्योंकि जो टमाटर वाले जो चाट होते हैं उसमें आलू मिक्स होते हैं और बहुत ही अच्छी तरह से दोनों मिक्स होकर अच्छी तरह से टेस्ट भी बढ़ जाता है। तो ये आपको काम करना है, अच्छी तरह से दोनों तीनों जितने भी है ना अच्छी तरह से मिक्स करना है। और एक खास चीज़ अभी और मैं डालने वाली हूँ जिससे इसका टेस्ट कई गुना बढ़ जाएगा। तो सबसे पहले आपको इंतजार करना है। और अगर आपको मेरे बताने का तरीका पसंद आता है तो एक लाइक अभी कर सकते हैं। और हाँ, इस रेसिपी को मैं शॉर्ट रेसिपी भी बना के डाल दूंगी, अगर आपको जब भी बनाने का मन हो और स्पीड में देखना है तो शॉर्ट रेसिपी देख के आप सीख सकते हैं। और ये देखिए फिर मैंने मटर को डाल दिया है।
अब मटर को डालने के बाद आपको क्या करना है, हल्का सा मैश कर देना है। बहुत ही अच्छा सा कॉम्बिनेशन है। और एक बात आपको ध्यान रखना है, एक सीटी बिल्कुल भी नहीं लगानी है मटर में। अगर एक सीटी लगाएंगे तो ओवर कुक हो जाएंगे, फिर वो टेस्ट नहीं आ पाता है। इसीलिए आपको बहुत ही हिसाब से आपको सीटी आप देख सकते हैं प्रेशर कुकर में कितना लगाना है। और ये देखिए गाढ़ा सा हमारा मटर के चाट तैयार हो चुकी है। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा सा कलर भी आया है और बहुत ही अच्छा सा लुक भी आया है, आप देख सकते हैं। अब इसे टेस्ट बढ़ाने के लिए मैं यूज करने वाली हूँ थोड़ा सा घी, क्योंकि टमाटर के जो चाट होते हैं उसमें थोड़ा सा घी रहता है, नहीं तो ये पूरे घी में ही बनाई जाती है। लेकिन मैंने बहुत ही कम घी का यूज किया है। आप चाहे तो पूरा घी में भी इसे अच्छी तरह से भून के बना सकते हैं। बहुत ही अच्छा सा टेस्ट और कॉम्बिनेशन ज़्यादा ही बढ़ जाता है। तो ये देखिए मैंने घी मिला दिया है और अच्छी तरह से इसे मिक्स कर देना है। ये लीजिए चाट हमारी तैयार हो चुकी है। अब चलिए इसे कैसे निकालना है अब मैं वो जानकारी देने वाली हूँ, जिससे इसका टेस्ट कई गुना और भी बढ़ जाएगा। तो सबसे पहले आपको अच्छी तरह से मटर के चाट को निकाल लेने हैं, टमाटर मिक्स वाले चाट को। ये देखिए दो प्लेट में मैंने निकाला है। अब फिर आपको डाल देने हैं बारीक से सिंपल से प्याज, जो घर में ही आपको मिल जाएंगे आराम से, छोटे छोटे टुकड़े में काट लेना है। उसके बाद आपको हरी मिर्च है तो हरी मिर्च को भी डाल दे, और ये टमाटर है कच्चे वाले वो भी मैं थोड़ा सा डाल दी हूँ। और इसे और भी टेस्टी बनाने के लिए मैं कुछ चीज़ें और भी मटर के चाट में यूज करती हूँ, वो भी मैं मसाला थोड़ा सा डालने वाली हूँ। इससे पहले मैं मीठी वाली दही यूज कर रही हूँ। अगर मेरे मटर वाले चाट की रेसिपी आपने नहीं देखी है ना, रगड़ा चाट की रेसिपी, तो जाके देखिए, बहुत ही डिफरेंट तरीके से मैंने बनाई है और सबको वो काफ़ी पसंद भी आती है। ये देखिए फिर मैंने डाल दिया नींबू के रस, और इसके पहले मैंने दही डाला था, और ये इमली गुड़ की चटनी है। अगर आपने कभी भी मेरे चैनल में इमली गुड़ की चटनी नहीं देखी है तो ज़रूर जाके देखिए, बहुत ही डिफरेंट तरीके से मैंने बनाई है। और आप अगर आपके पास नहीं है तो इमली भिगो के भी आप ले सकते हैं, उसके ग्रेवी वगैरह डाल सकते हैं। और फिर मैंने डाला है थोड़ा सा चाट मसाला, और उसके बाद वो मसाले हैं जो मैं अक्सर हमेशा डालते रहती हूँ। उससे पहले मैं डालने वाली हूँ बारीक सा सेव। ये देखिए बहुत ही कुरकुरा सा और बहुत ही चटपटा सा आपका चाट की रेसिपी तैयार हो जाएगी। उसके बाद ये जो मसाले हैं, जीरा को और धनिया को अच्छी तरह से भून के लेना है, और थोड़ा सा मैंने लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है। तो कैसी लगी आज की ये रेसिपी? सिर्फ 10 मिनट में ये नाश्ता बना के आप खा लीजिए, बहुत ही टेस्टी लगती है और समोसा कचौड़ी से कई गुना ये बेटर लगती है। और इसे बनाएंगे कैसे, अब चलिए वो मैं जानकारी देने वाली हूँ। तो इसे मैं बनाने वाली हूँ तेल में, लेकिन तेल बहुत ही कम सोखेंगे। अगर मेरे तरीके से आप बना लिए ना और परफेक्ट नाप के साथ बना लिए तो तेल बहुत ही कम सूखेंगे और ऊपर से ये बिल्कुल ही क्रिस्पी और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट रहेगी। तो इसे मैंने बनाया है सूजी और एक उबले हुए आलूओं से। तो सबसे पहले आपको तेल लेना है और तेल में डाल देना है थोड़ा सा जीरा और थोड़ा सा करी पत्ता। अगर आपके पास है तो डाल सकते हैं, नहीं है करी पत्ता तो ऑप्शनल है। उसके बाद आपको लाल वाली मिर्च डालनी है, और वो मेरे हरे वाली मिर्च थे, थोड़े लाल पड़ गए थे, उसे मैंने डाला है। और उसके बाद मैंने डाला है टमाटर और आधा प्याज कट करके। आप मात्रा घटा बढ़ा सकते हैं सूजी के अनुसार। लगभग 75 ग्राम मैंने सूजी लिए थे, उसी के अनुसार से मैं बनाने वाली हूँ। और ये देखिए प्याज को अच्छी तरह से भूनना है आपको, लगातार आपको चलाते रहना है।
उसके बाद आपको डालना है स्वाद अनुसार नमक। इस रेसिपी में अच्छा सा टेस्ट लाने के लिए मैंने डाला है किचन किंग का ये मसाला, सब्जी वाले किचन किंग जो होते हैं ना, बस वही मसाला मैंने डाला है। अगर आपके पास नहीं है, सिंपल से गरम मसाले है उसे भी डाल के बना सकते हैं, पाव भाजी मसाला है उसे भी डाल सकते हैं, या फिर आपके पास मैगी मसाला है, बस एक स्पेशल मसाला आपके लिए चाहिए बस इसे बनाने के लिए। उसके बाद थोड़ा सा मैंने डाल दिया है जीरा पाउडर और थोड़ा सा मैंने डाल दिया है धनिया पाउडर और थोड़ा सा मैंने डाल दिया है मिर्ची पाउडर और ऑप्शनल है, हल्दी डालना चाहे तो डाल सकते हैं, मेरे स्किप हो गई थी इसीलिए मैं बता दी हूँ, थोड़ा सा हल्दी पाउडर भी इसमें डाल सकते हैं। और जिस कटोरी से मैंने सूजी लिया है वही कटोरी से दो कटोरी आपको लेने हैं पानी। ये देखिए वही मात्रा रहेगी और यही कटोरी से मैं अब सूजी लेने वाली हूँ। तो पानी पहले ले लेना है, उसके बाद आपको क्या करना है, अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। लगातार आपको चलाते हुए चारों ओर अच्छी तरह से मिक्स करना है और एक उबाला आने तक आपको इंतजार करना है। जी हाँ दोस्तों, बस एक उबाला आ चुका है। अब क्या करना है, अब चलिए मैं आगे दिखाती हूँ। उसके बाद आपको लेने हैं सूजी और सूजी अच्छी तरह से डाल देना है। सूजी डालने से क्या होगा, इस तरह अगर बनाएंगे तो बहुत ही कम तेल सोखेंगे। और अभी मैं और भी जानकारी देने वाली हूँ जिससे ये बहुत ही कम तेल सोखेंगे और ऊपर से ये बहुत ही क्रिस्पी होने वाली है। तो लगातार आपको गैस की फ्लेम लो कर देनी है और अच्छी तरह से चलाना है। सूजी अच्छी तरह से फूल जानी चाहिए, इतना आपको चलाना है। और लगातार आप चलाते रहेंगे ना तो क्या हो जाएगी, सूजी थोड़ी सी टाइट हो जाएगी। उसके बाद आपको यही कढ़ाई में इसी तरह आपको छोड़ देने हैं। जितने एक्स्ट्रा पानी रहेंगे सभी खत्म हो जाएंगे और ये सूजी है अच्छी तरह से फूल के तैयार भी हो जाएगी। अगर मेरे बताने का तरीका आपको पसंद आता है तो एक लाइक अभी ही कर सकते हैं और मेरे चैनल पर बने रहने के लिए ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। और ये आपको सब्सक्राइब करने में क्या फ़ायदे हैं कि जब भी आप बनाने का मन हो और आपको लगे कि शॉर्ट में थोड़ा देख ले तो आप शॉर्ट रेसिपी भी मेरी जाके देख सकते हैं। एक से दो दिन के बाद मैं शॉर्ट रेसिपी हमेशा डाल देती हूँ, अगर नहीं देखा है तो ज़रूर जाके देख लीजिए। और कुछ भी अगर आपको ज़रूरी में सीखना है तो तुरंत आप जाके मेरे चैनल को देख सकते हैं। और ये देखिए अच्छी तरह से जितने भी एक्स्ट्रा पानी थे ना सभी सूख चुके हैं। अब क्या करना है, गैस की फ्लेम आपको बंद कर देनी है और ये सूजी को अब मैं इसी में रखने वाली हूँ। और मैंने बहुत सारे नाश्ते की रेसिपी डाल रखी है गूंथे हुए आटे से और बहुत ही अलग-अलग तरीके से। और ये देखिए बहुत ही अच्छी तरह से ठंडे हो चुके हैं और जो एक उबले आलू थे ना मैंने उसे मिक्स कर दिया है। पानी वगैरह कुछ भी नहीं डालना है, इसी में आपको अच्छी तरह से मैश कर देना है। जितना ये डो आपका टाइट रहेगा ना उतने कम तेल सोखेंगे, ये बात का आपको ध्यान रखना है। थोड़े से ये गीले पड़ जाएंगे तो ये ज़्यादा तेल सोखने लगते हैं, बस यही बात का आपको ध्यान रखना है। तो ये देखिए आलू को मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है। उसके बाद आपको थोड़े-थोड़े मात्रा में लेने हैं, आपको जितने मात्रा में लेने हैं, गोल बनाना है या फिर ओवल बनाना है आपके ऊपर है, आराम से बन जाएंगे। अगर थोड़ी सी दिक्कत हो रही है, थोड़े टूट रहे हैं, थोड़े क्रैक हो रहे हैं, तो हल्का सा आपको हाथों में तेल या पानी लगा लेना है, उसके बाद बनाना है। और ये देखिए शेप हमारा तैयार हो चुका है। अब इसे क्रिस्पी और अलग सा लुक देने के लिए मैं कुछ चीज़ें और भी ऐड करने वाली हूँ। तो ये देखिए ब्रेड है मेरे पास, ब्रेड का चूरा है, उसे क्या करना है अच्छी तरह से कोट कर देना है। ये बहुत ही अच्छा सा कुरकुरा सा लुक आता है। अगर कभी आपने नहीं ट्राई किया है तो ज़रूर कीजिए। और अगर ब्रेड के चूरा नहीं है तो आप पोहे को भी पीस के यूज कर सकते हैं या फिर आप इसी तरह डायरेक्ट इसे फ्राई कर सकते हैं। तो ये देखिए सभी को मैंने अच्छी तरह से तैयार कर लिया है। उसके बाद मैं इसे अब फ्राई करके दिखाने वाली हूँ। तो ये देखिए एक भी तेल हमारे गंदे नहीं होंगे और बहुत ही अच्छी तरह से आप उलट पुलट के आपको फ्राई कर लेना है। गैस की फ्लेम पहले हाई रहनी चाहिए। हाई रहेंगे तो आपके तेल बहुत ही कम सोखेंगे। उसके बाद बीच में आपको लो कर देनी है, फिर मीडियम कर देनी है। उसके बाद जब निकालने का समय हो ना, बस हाई कर देनी है। एक बात का आपको ध्यान रहे, बहुत ही कम तेल सोखेंगे अगर इस तरीके से बनाएँगे तो। और अगर और अगर शुरू में ही तेल आपके गर्म नहीं हुए तो ये टूटने का डर रहता है, इसीलिए तेल को बहुत ही अच्छी तरह से पहले गर्म कर लेना है। तो ये लीजिए, बहुत ही चटपटा सा और तीखा सा हमारा नाश्ता तैयार हो चुका है। तो कैसी लगी आज की हमारी ये रेसिपी? क्रिस्पी चटपटे करारे आज मैं आपको बताने वाली हूँ आलू चाट की बिल्कुल ही नई सी रेसिपी। और इसमें नया क्या है, जिसे मैंने सिर्फ पाँच मिनट में इस रेसिपी को बना के तैयार कर लिया है, तो वो तरीका आज मैं बताने वाली हूँ। अगर इससे पहले आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करिए, लेकिन पहले तरीका देख लीजिए, अगर पसंद आता है तो करिए। तो सबसे पहले आपको लेने हैं आलू, और ये देखिए मैंने इसमें छोटे आलू का यूज किया है। ये उबले हुए आलू है, थोड़े बड़े साइज़ के आलू थे उसे नहीं लेना है आपको, छोटे साइज़ के आलू लेने हैं। उसके बाद क्या करना है, सबसे पहले आपको अच्छी तरह से छील लेना है। और हाँ, जब ये आलू उबाले तो हल्का सा नमक डाल के उबालेंगे तो ये आलू की जो चाट है वो ज़्यादा टेस्टी लगने वाली है। अब चलिए वो तरीका मैं बताने वाली हूँ जो बहुत ही शॉर्टकट तरीका आपका पड़ेगा। तो सबसे पहले आलूओं को अच्छी तरह से छील लेना है। ये देखिए मैंने एक आलू छीले हैं, इसी तरह जितना बनाना है आपको अच्छी तरह से छील लेना है। और ये देखिए सभी आलूओं को मैंने छील लिया है। अब क्या करना है, इसे क्रिस्पी कैसे बनाने हैं अब मैं वो तरीका बताने वाली हूँ। कई बार क्या होता है कि चावल के आटे से भी आप इसे क्रिस्पी कर सकते हैं, लेकिन मैंने इसमें यूज किया है अरारोट का। ये देखिए अरारोट का जो पाउडर होता है वो बहुत ही क्रिस्पी कर देता है और आलूओं को बहुत ही शॉर्टकट तरीके से मैं बनाने वाली हूँ। तो सबसे पहले आपको स्वाद अनुसार नमक लेना है, थोड़ा सा मैंने मिर्ची का पाउडर डाल दिया है तो कि चटपटा और नमकीन बने, और थोड़ा सा मैंने जीरा पाउडर लिया है। फिर आपको हल्का पानी डालना है और अरारोट के जो पाउडर है, कॉर्नफ्लावर जिसे कहते हैं, उसे अच्छी तरह से आपको घोल लेना है। ज़्यादा पतला नहीं करना है और ना चाहे ज़्यादा गाढ़ा करना है। आप देख सकते हैं, ये देखिए बहुत ही ईजी तरीका है और मैंने बहुत सारी चाट की रेसिपी डाल रखी है मेरे चैनल में, अगर नहीं देखी है तो जाके देखिए, बहुत ही अलग-अलग तरीके से मैंने डाली है। और ये देखिए कॉर्नफ्लावर का जो पाउडर है अच्छी तरह से मैंने घोल लिया है। अब क्या करना है, इसका बहुत ही सटीक उपाय मैं बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले आपको छोटे साइज़ के जो आलू है उसे लेना है और इसे हाथों में अच्छी तरह से प्रेस करना है। ये देखिए टिक्की का शेप खुद ही ले लेगी, आपको घंटों मेहनत जो लगते हैं आटा आलू को अच्छी तरह से तैयार करने में, मसलने में, वो दिक्कत खत्म हो जाने वाली है। और घर के ही सामानों से मैं इस चाट को बनाने की कोशिश करूँगी, अगर नहीं है तो ऑप्शन भी बता दूँगी आपको। तो ये देखिए अच्छी तरह से क्या करना है, अगर घी है तो घी में ही डाल सकते हैं, नहीं है तो आप तेल का यूज कर सकते हैं। घी में डालेंगे तो इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है और नहीं है तो तेल में भी सिंपल डाल सकते हैं। और इसे गोल्डन होने तक अच्छी तरह से आपको क्रिस्पी होने तक अच्छी तरह से सेक लेना है। ये देखिए चारों ओर से आपको उलट पुलट के सबसे पहले बात सेकना है। अब चलिए आगे की तैयारी कर लेते हैं। बस यही काम होता है, इसे करने में आपको टोटल लग जाएंगे पाँच से छः मिनट, ज़्यादा टाइम बिल्कुल भी नहीं लगेगा। अच्छी तरह से आपको कर लेना है, बस आलू तैयार रहने चाहिए। और ये देखिए अच्छी तरह से गोल्डन हो चुके हैं, बहुत ही अच्छा सा कलर भी आ चुका है। अब चलिए मैं वो तरीका बताती हूँ जिससे आप शॉर्टकट तरीके से आप इसे तैयार कर सकते हैं बिल्कुल ही मार्केट स्टाइल में। और अगर मार्केट जाते हैं तो घंटों घंटों इसका लाइन लगाते हैं, उससे अच्छा है कि अगर आपको कभी चटपटा खाने का मन हो तो घर में इसे बना के तैयार कर सकते हैं। और हाँ, इस तरह की मैं रेसिपी शॉर्ट रेसिपी भी डाल देती हूँ, अगर नहीं देखा है तो मेरे चैनल में जाके आप देख सकते हैं। और ये तरीका अगर आपने कभी नहीं देखा है तो मेरे चैनल को लाइक कर लीजिए। इसी तरह के मैं हमेशा अलग-अलग तरीके की रेसिपी लाती रहती हूँ।
फिर मैंने लिए है थोड़े से मीठे वाले दही। मीठे वाले दही डालेंगे तो इसका टेस्ट बहुत ही बेटर आता है। आप चाहे तो सिंपल वाले दही भी ले सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा कोशिश करें थोड़े से मीठे वाले इसमें चीनी मिला के रख दे, उसके बाद ले। उसके बाद मैंने लिया है इमली और गुड़ की चटनी। अगर आप कभी भी इमली और गुड़ की चटनी नहीं बनाती है तो मेरे चैनल में डाली हुई है, आप जाके बना सकते हैं देख के, और नहीं है तो आप सिंपल से मार्केट से भी ला सकते हैं या फिर इमली और गुड़ को अच्छी तरह से मिक्स करके आप बना सकते हैं। फिर आपको डालने हैं प्याज। ये देखिए बारीक कट के हुए प्याज थे, मैंने उसे डाल दिया है। उसके बाद मेरे पास टमाटर थे तो मैंने टमाटर डाल दिया। आपके पास जो भी है, खीरा वगैरह जो भी है, खीरा मूली जो भी है आपके पास, आराम से उसे ले सकते हैं। बहुत ही टेस्टी सा रिजल्ट आता है। और ये देखिए टमाटर मैंने डाल दिया है। उसके बाद मैं इसे टेस्ट बढ़ाने के लिए हरी मिर्च को डालने वाली हूँ। हरी मिर्च से इसका टेस्ट कई गुना आता है, क्योंकि लाल मिर्च तो मैंने यूज़ किया है, लेकिन आप थोड़ा सा हरी मिर्च का भी यूज़ करें। उसके बाद आपको क्या करना है, अब चलिए मैं वो तरीका बताती हूँ। तो ये देखिए हरी मिर्च को मैंने अच्छी तरह से सेट कर दिया है जितना आपको डालना है। उसके बाद बारीक वाले जो सेव होते हैं उसे आपको यूज़ करना है। ये देखिए हल्का हल्का सा कर देना है ताकि ये क्रिस्पी ऊपर से अच्छा सा चटपटा सा टेस्ट भी आए। और ये देखिए बारीक वाले बेसन के सेव का यूज़ किया है। स्वाद अनुसार हल्का सा नींबू डाल दिया मैंने। नींबू से इसका टेस्ट कई गुना आता है, दही का भी रहता है, लेकिन हल्का सा नींबू जरूर डालें। उसके बाद मैंने डाला है चाट मसाला। चाट मसाला से इसका फ्लेवर कई गुना बढ़ जाएगा। नहीं है तो जीरा पाउडर भी भून के डाल सकते हैं। ये देखिए मैंने हल्का सा जीरा पाउडर भी स्प्रिंकल कर दिया है, थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर मैंने कर दिया है और धनिया और जीरा को मैंने अच्छी तरह से भून के थोड़ा सा रखती हूँ, मैं उसे भी डाल देती हूँ। ये देखिए उसके बाद फिर से मैंने थोड़ा सा दही डाला है ऊपर से, स्वाद अनुसार नमक डाला है। काला नमक है तो काला नमक डाले, बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है। और ये लीजिए आपकी चाट बन के रेडी हो गई है बहुत ही कम समय में। तो आप इसे खा के बताइए कैसी बनी है, और अगर आपको पसंद आती है तो एक लाइक अभी कर सकते हैं। तो फिर से मैंने थोड़ा सा इमली और गुड़ की चटनी डाल दी है, ये बहुत ही टेस्टी लगती है। और इसी तरह की रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब। इस tasty nasta को बनाने के लिए आपको कुछ भी नहीं चाहिए दोस्तों, और सिर्फ इसे रात की बची हुई रोटियों का कमाल रहने वाला है और सिर्फ कुछ आलू है और घर में ही रखे हुए सामानों से आप इस नाश्ते को बना सकते हैं, जो बच्चे को भी बहुत ही ज़्यादा पसंद आएंगे। और ये बहुत ही हेल्दी तरीके से मैंने बनाने वाली हूँ। और अगर एक रोटी अगर आप खा लिए ना तो आपका पेट बिल्कुल ही भर जाएगा। तो कैसे इसे बनाना है अब चलिए मैं वो तरीका बताती हूँ। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए मैं बिल्कुल ही हेल्दी तरीके का यूज करने वाली हूँ। तो मैंने लिए हैं इसमें सत्तू। ये देखिए सत्तू है। अगर सत्तू नहीं है आपके पास तो आप क्या करेंगे, तो इसकी जगह आप बेसन भी ले सकते हैं। उसके बाद आपको थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर डालना है। आप मात्रा देख सकते हैं, मैं दो रोटी का इस्तेमाल किया इसमें, और आधा चम्मच मैंने डाल दिया है इसमें जीरे का पाउडर और स्वाद अनुसार थोड़ा सा नमक भी डाला था। और हल्का सा आपको पानी डाल के इसे अच्छी तरह से आपको पेस्ट बना लेना है। पेस्ट ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए, बस एक बात का आपको ध्यान रखना है। और अगर एक रोटी आप इसे खाएंगे ना तो बहुत ही आपको पेट भरा भरा लगने वाला है। सुबह शाम दोपहर या टिफ़िन में जब भी आपका मन होना आप इस नाश्ते को खा सकते हैं। तो उसके बाद आपको लेना है उबले हुए आलू और स्वाद अनुसार नमक डाला है और फिर से मैंने डाला है काली मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर और मसाले की आप क्वांटिटी देख सकते हैं बहुत ही कम मैंने रखी है, आपको भी कम रखना है। अगर गाजर है तो गाजर भी डाल सकते हैं, प्याज है, शिमला मिर्च है तो आप उसे भी छोटे-छोटे आकार में काट करके आप डाल सकते हैं। बहुत ही हेल्दी तरीका है ये रोटियों को खाने का। बचे हुए रोटियाँ अक्सर हम लोग क्या करते हैं, फेंक देते हैं या फिर आपको खुद ही खाना पड़ता है, वो बच्चे लोग को नहीं दे सकते। तो आप ये तरीका आजमा सकते हैं। इसके बाद क्या हो जाएगी, आपकी रोटियों की डिमांड बढ़ने वाली है। जब भी आप बनाएंगे तो ज़्यादा बनाएंगे या फिर हमेशा यही इसी तरह की रेसिपी आपका खाने का मन होगा। तो ये देखिए दोनों पेस्ट हमारे तैयार हो चुके हैं। मैंने पैन चढ़ा दिया है, आप तवे में भी बना सकते हैं, थोड़ा भारी होना चाहिए और फिर हल्का सा आपको तेल डालना है। उसके बाद मैंने रात की बची हुई रोटियाँ ली हैं और रोटियों को अच्छी तरह से मैंने रख दिया है। उसके बाद क्या करना है, गैस की फ्लेम आपको कम कर देनी है। आलू लगाने में अगर दिक्कत हो तो एक साइड से उंगली से पकड़ना है और अच्छी तरह से लगा लेना है, आराम से लग जाएंगे चारों ओर। अब बीच में आपको मात्रा ज़्यादा मोटे करने हैं और साइड साइड में पतले करने हैं। उसके बाद जो सत्तू का पेस्ट था ना, मैंने उसे लगा दिया। ये देखिए आपको दिक्कत हो रही है तो करची से एक साइड पकड़ ले और चारों ओर आपको अच्छी तरह से फील कर देना है। बहुत ही करारा सा ये नाश्ता बनता है और बिल्कुल ही हेल्दी होती है सत्तू, आपको तो मालूम होगी। तो आप सत्तू की रेसिपी अगर आप देखना चाहते हैं मेरे चैनल में सत्तू की रोटी कैसे बनाए, प्रेशर कुकर में लिट्टी चोखा कैसे बनाए, तो आप जाके देख सकते हैं। बहुत ही अलग अलग तरीके के मैंने ये रेसिपी डाल रखी है। और एक साइड सीखने के बाद ये देखिए अच्छा सा गोल्डन कलर आ चुका है एक साइड रोटियों में और बहुत ही क्रिस्पी करारी भी हो चुकी है। अब क्या करना है, अच्छी तरह से मैंने पलट दिया है। अब इसे थोड़ा सा अच्छी तरह से आपको पकने देना है। अगर आप कम पकने देंगे तो थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है। ये गोल्डन होने चाहिए और गैस की फ्लेम इस बीच आपको हाई कर देनी पड़ेगी, उसके बाद ही आपको पलटना है। अगर कच्चे में करेंगे तो आप थोड़ा सा नाश्ता बनाने में क्या हो जाएंगे, थोड़ी सी दिक्कत होगी। और ये देखिए एक रोटी को मैंने सेक लिया है। इसी तरह मैं दूसरे रोटी को भी सेकने वाली हूँ। तो बस इसी तरह आपको सेकना है। और मैंने बची हुई रोटियों की बहुत सारी रेसिपी डाल रखी है, अगर नहीं देखी है तो मेरे चैनल में जाके देख सकते हैं। और ये देखिए मैंने दूसरे रोटी को भी इसी तरह कर लिया है, बहुत ही tasty लगती है। और अगर आपके पास वो सामान नहीं है तो उसका कॉम्बिनेशन भी मैं बताने वाली हूँ। अगर आपके पास जो सामान नहीं है उसके बाद आपको क्या डालना है वो भी मैं आपको जानकारी दे देती हूँ। ये नहीं कि आपके पास वो सामान नहीं है तो आप कैसे बनाएंगे, तो मैं वो भी जानकारी देती हूँ। और हाँ दोस्तों, ये रेसिपी की मैं शॉर्ट रेसिपी भी डाल देती हूँ, अगर आपने नहीं देखा है तो जाके देखिए। और मेरे बताने का आपको तरीका पसंद आता है तो एक लाइक अभी कर सकते हैं। और ये देखिए पूरे पोस्ट मेरे मेरे जितने भी पेस्ट थे सत्तू वाले सारे खत्म हो चुके हैं और अच्छी तरह से चारों ओर मैंने लगा भी दिया है। उसके बाद क्या करना है, गैस की फ्लेम अभी लो ही है। उसके बाद आपको आपको इसी तरह पलट लेना है और दोनों साइड इसे सेक लेना है। अब बस गैस की फ्लेम हाई कर देनी है और अच्छी तरह से क्रिस्पी होने तक इसे सेक लेना है। अब चलिए आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो इसे कैसे मैंने बनाया है, तो सबसे पहले आपको लेना है टोमेटो केचप। ये देखिए आराम से आपको घर में मिल जाएंगे, नहीं है तो कोई बात नहीं। इसके बाद आप इमली गुड़ की चटनी भी ले सकते हैं या फिर आम की जो लौंजी होती है ना, मीठे वाली आम के अचार, बस उसे भी आप ले सकते हैं। तो तीन ऑप्शन है आपके पास, आपको जो भी लेना है आराम से आप ले सकते हैं। और ये देखिए उसके बाद मैंने लिए हैं पलटा और अच्छी तरह से चारों ओर मैं इसे लगाने वाली हूँ। इस रेसिपी को बच्चे को भी पसंद आए तो मैंने यूज किया है। अब इसमें क्या, अब चलिए मैं वो दिखाने वाली हूँ। अगर आपके पास नहीं है तो उसके भी मैं दो तीन ऑप्शन बताने वाली हूँ। और अभी तक मेरे चैनल को आपने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है ना तो ज़रूर कर दीजिए इसी तरह की रेसिपी देखने के लिए। तो उसके बाद और भी tasty बनाने के लिए मैं यूज कर रही हूँ इसमें वेज मेयोनीज़ का। ये देखिए वेज मेयोनीज़ मैंने लिए हैं और अच्छी तरह से चारों ओर लगा दिए हैं।
आपको क्या करना है, अगर आपके पास मेयोनीज़ नहीं है तो क्या करना है, तो उसके पास आपको जो रात की बची हुई मलाई होती है ना, उसे भी अच्छी तरह से फेंट के लिया जा सकता है और नहीं है तो सिंपल वाले दही भी आप ले सकते हैं। तीन ऑप्शन है, आपको जो भी लेना है आराम से ले सकते हैं।
तो लीजिए मैंने मेयोनीज़।
भी अच्छी तरह से मैं लगा के अब तैयार करने वाली हूँ। अब चलिए अब मैं आगे की तैयारी कर लेती हूँ। अब मैं इसमें क्या-क्या ऐड किया है जिससे ये हेल्दी हो जाने वाली है। तो ये देखिए दोनों चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर देना है और अच्छी तरह से लगा लेना है। आपके पास अगर पिज़्ज़ा वाले सॉस है तो उसे भी लगा सकते हैं। आपके पास जो भी है ना, बस उसी का आपको कमाल करना है। घर में ही रखे हुए चीज़ों से हम लोग बहुत कुछ बना सकते हैं, लेकिन हम लोग कभी ट्राई नहीं करते हैं। तो इसलिए आप देख के मेरे चैनल में अलग-अलग तरीके की रेसिपी ट्राई कर सकते हैं। मैंने बहुत ही डिफरेंट तरीके की रेसिपी डाल रखी है। और ये देखिए मैंने गोल गोल आकार में प्याज कट कर लिए हैं और इसे भी मैं अच्छी तरह से अब सेट करने वाली हूँ। ये सब करने से क्या हो जाएँगे, बच्चे को ये थोड़ा सा अलग लगेगा और बच्चे इसे ज़्यादा ही खाने के लिए प्रेफर करेंगे। और ये देखिए अच्छी तरह से आपको गोल गोल कट्स करके प्याज को भी लगा देने हैं और अच्छी तरह से आपको सेट कर देने हैं। और ये देखिए अच्छी तरह से मैंने लगा दिए हैं। प्याज लगाने के बाद अब आपको क्या करना है, तो छोटे-छोटे आकार में आपको टमाटर कट्स कर देना है, आपको उसे लगा देना है। अगर आपके पास मकई के दाने हैं कॉर्न वाले तो वो भी आप लगा सकते हैं। और मैंने हरी मिर्च का यूज़ किया है, अगर आप नहीं लगाना चाहते हैं, बच्चों के लिए टोटल बना रहे हैं तो आप मटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, हरे वाले मटर का। और आपके पसंद के जो भी सब्जियाँ हैं ना, आप ऊपर से लगा सकते हैं। और ये देखिए सभी चीज़ लगाने के बाद इसे बच्चे का फेवरेट बनाने वाले हैं। तो इसमें सबसे पहले आपको डालना है स्वाद अनुसार नमक। और नमक डालने के बाद मैंने डाल दिया है थोड़ा सा प्याज कट करके जो प्याज थे ना, बस उसी को मैंने डाल दिया है। उसके बाद मैं अब इसमें कुछ और यूज़ करने वाली हूँ, तो अब मैं वो क्या यूज़ करने वाली हूँ, अब मैं वो दिखाती हूँ। तो सबसे पहले आपको मैंने ये पिज़्ज़ा वाले जो मसाले होते हैं ना, मैंने उसे ले लिया है। ये देखिए आपके डब्बे में मिल जाएंगे, या फिर जो छोटे-छोटे पाउच होते हैं ना, उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये चिली फ्लेक्स थे, मैंने उसे भी डाल दिया है। अगर नहीं है तो मिर्ची को छोटा-छोटा लाल वाली मिर्ची को काट के आप सुखा के बना सकते हैं। और ये ओरेगेनो है, मैंने उसे डाल दिया है। नहीं है तो सिंपल से धनिया पत्ती भी आप डाल सकते हैं। और सभी चीज़ें डालने के बाद आपको और भी टेस्टी बनाने के लिए मैं चीज़ें कुछ और भी यूज़ करने वाली हूँ। तो मैंने यूज़ किया इसमें चीज़ का। ये देखिए चीज़ को क्या करना है, हल्के से आपको कद्दूकस करके ले लेना है। हल्के से आपको कद्दूकस चारों ओर करना है ताकि ये बहुत ही अच्छा सा लुक आए। और अगर आपके पास चीज़ नहीं है तो आप छोटे-छोटे आकार में पनीर को भी कट्स करके लगा सकते हैं अच्छी तरह से ये कद्दूकस करके, या फिर उबले हुए आलू को भी इसी तरह अच्छी तरह से सेट किया जा सकता है। तो तीनों ऑप्शन है, आपके पास जो भी है आप लगा सकते हैं। अच्छी तरह से चीज़ लगाने के बाद क्या करना है, इसे थोड़ा सा आपको पिघलाना पड़ेगा। तो बिना माइक्रोवेव को मैं कैसे पिघलाती हूँ, अब चलिए वो तरीका बताती हूँ। अगर आपको ने पनीर लगाया है तो बिना पिघलाए आप इसे तैयार कर सकते हैं। आलू लगाए हैं तो उसे बिना आपको गर्म किए हुए आप इसे एंजॉय कर सकते हैं। तो मैंने लगाया है इसमें चीज़, तो हल्का सा मैंने इसे ढक के दो मिनट अच्छी तरह से कवर करके पका लिया है और चीज़ अच्छी तरह से मेल्ट भी हो चुकी है। तो बहुत ही टेस्टी और आपका ये यम्मी सा नाश्ता बन के तैयार हो चुका है। तो कैसी लगी आज की हमारी ये रेसिपी?